अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका BABLOO LAHORI। भाई स्मार्टफोन इंडस्ट्री में price drop के ट्रेंड चल रहे हैं और कंफ्यूजन बढ़ती जा रही है कि आप फ़ोन्स को बाय करें या फिर वेट करें, प्राइसेस मजीद ड्रॉप आएंगी या फिर ऊपर चली जानी है। मतलब लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे क्या करना है। अब ये ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूँ। एक डेढ़ महीना पहले किसी फ़ोन को रिव्यू किया, पचपन साठ की कैटेगरी में फ़ोन ओवर प्राइस था, मेरे यहाँ तो रगड़ा गया। अभी price drop kay baad वो पैंतीस चालीस या पैंतालीस पे आया हुआ है। कॉमेंट्स में ढेर लग जाता है, आप दोस्त पूछते हैं कि अब बताओ कि अब ये फ़ोन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो मैं कुछ डिफरेंट कंटेंट प्लान कर रहा था, कुछ gaming phones पे या camera phones पे, लेकिन जब मैंने देखा ना यार कमेंट्स इतने ज्यादा है, कंफ्यूजन लोगों में काफी ज्यादा है, price drop भी कुछ रिसेंट हुई है, तो कुछ जो मॉडल्स हैं ना उनको डिस्कस करते हैं, कुछ जो फोन्स हैं डिफरेंट ब्रांड्स के, कि अब उनको price drop kay baad लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। और बेसिकली ये जो price drop है, देखो डॉलर दो तीन मंथ से ही दो सौ पचहत्तर दो सौ अस्सी के दरमियान फ्लक्चुएशन हो रही है। तो पहले डॉलर की वजह से प्राइसेस चेंज होती थी, अभी क्यों प्राइसेस इतनी चेंज हो रही हैं भाई? क्योंकि आप लोगों ने ओवर प्राइस फोन्स को बाइकआउट किया हुआ है और ब्लैक माफिया का जो बाइकआउट किया है ना बड़ा इफेक्टिव रहा है। ब्रांड्स भी अब लाइन पे आ रहे हैं और माफिया तो वैसे ही फोत हो चुका हुआ है। तो बहरहाल देखते हैं कि रिसेंट कुछ जो phones की price drop आई है वो उनमें से कौन सा फोन अब लेने लायक है कौन सा नहीं है। वैसे तो मैंने बेस्ट पैसा वसूल phones की भी video आपको दी है रिसेंटली, वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो भी देख सकते हो। और मैंने रॉन्ग phones की video भी आपको दी हुई है, वो भी देख के आप बच सकते हो कि मतलब कौन से फोन से बच के रहना। redmi को डिस्कस कर लेते हैं। redmi ने भी रिसेंटली ना अपने जो नोट सीरीज के फोन है इनकी प्राइसेस को ड्रॉप किया है, जिनमें redmi Note 13 है और Note 13 Pro है। अब ये जो Note 13 है इसकी प्राइस जो थी पहले आठ एक सौ अट्ठाईस वाले की पचपन हजार रुपये थी, अब उन्होंने पचास कर दिया। पहले तो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं था ना, तो अभी अवेलेबल कराया, वो मार्केट में मिल रहा है कुछ सैंतालीस अड़तालीस के आसपास। लेकिन still मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस फोन को इतने पैसों में भी मत लेना। एक पांच हजार रुपये का जो प्राइस कट है उसका और वेट कर लो, फिर इसकी और अच्छी वैल्यू निकलेगी, फिर इसकी तरफ जाना। अभी जो है ना redmi Note 13 को आपको स्किप करना चाहिए। उसके बाद जो अगला फोन है ना वो है redmi Note 13 Pro। अब ये फोन पचहत्तर हजार रुपये की प्राइस में गालिबन आया था, आठ दो सौ छप्पन वाला वेरिएंट। मैंने इसको रिव्यू किया था और ये उस टाइम पे सेवेंटी वन के आसपास मिल रहा था। तो मैंने आपको बताया था रिव्यू में ओवरऑल मतलब चीजें अगर देखी जाए प्रोज एंड कॉन्स डेफिनेटली इस फोन के भी हैं, लेकिन ठंडे जोन में था थोड़े प्राइस के। रिकमेंड मैंने still इस फोन को कर दिया था कि कुछ जो सिनेरियोज में यूजर इसको ले सकता है। अभी इसकी प्राइस जो है ना पचहत्तर हजार रुपये वाली हो गई है सत्तर हजार रुपये पे, आठ दो सौ छप्पन की मार्केट में आपको सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन के आसपास still डिस्काउंट के बाद मिलेगा। अब ये जो फोन है इस फोन की I think price काफी बेटर हो चुकी है। अगर इस कैटेगरी में आपको लेना है तो रिव्यू पहले मेरा देख लेना, उसमें प्रोज एंड कॉन्स आपको क्लियर हो जाएंगे। आप इस फोन की तरफ देख सकते हो redmi Note 13 Pro की तरफ। ओप्पो ने भी अपने कुछ मॉडल्स पे price drop किया अभी रिसेंटली, जिनमें ओप्पो ए अठतीस है, चालीस हजार रुपये पे लॉन्च किया था, सैंतीस प्राइस कर दिया है और ऑफलाइन में कुछ डिस्काउंट के बाद कुछ तैंतीस चौंतीस के आसपास मिल रहा है। लेकिन still मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि इस फोन को अभी मेरी जेल में ही रहने देना, इस फोन को लेने की जरूरत नहीं है। हीलियो जी एटी फाइव थका हुआ हार्डवेयर, थके हुए फीचर, ओवर प्राइस फोन है still. इस फोन को अभी अवॉइड ही करना price drop kay baad, अभी इसको और price drop मतलब प्राइस कट लगने दो इसको। उसके बाद ओप्पो का ए अठहत्तर है, ए सेवेंटी एट, सेवेंटी टू थाउजेंड पे लॉन्च हुआ था, अभी उसकी प्राइस पैंसठ हज़ार पे है। मार्केट में कुछ आपको डिस्काउंट स्टिल मिल जाता है, लेकिन मैं सजेस्ट यही करूंगा कि स्नैपड्रैगन सिक्स एटी जैसा जो थका हुआ हार्डवेयर है ना, साठ पैंसठ की रेंज में लेके फिर बाद में कंप्लेन ही करनी है ना कि फ़ोन भाई मैं चला रहा हूँ चल नहीं रहा, थोड़ा सा चलाया था रात को, सुबह उठा तो फोत हुआ पड़ा था फ़ोन, तो अवॉइड कर लो इस फोन को, मत लेना। कोई पंद्रह बीस हज़ार रुपये का इसको प्राइस कट और लगने दो, ये चालीस हज़ार रुपये से पैंतालीस हज़ार रुपये से ऊपर के फोन्स नहीं है बेसिकली। बट हाँ, ओप्पो का एक फ़ोन जो है रेनो इलेवन एफ जो इन्होंने अस्सी हज़ार रुपये पे लॉन्च किया, स्टिल थोड़ा ठंडे जोन में है, बट ये एक ऐसा फोन है जो ओप्पो फैंस इस फोन की तरफ देख सकते हो। मैंने इस फोन को रिव्यू भी किया विद प्रोज एंड कॉन्स, सब कुछ डिस्कस किया हुआ वहाँ पे। एक फुल फ्लेज camera phones नहीं है, लेकिन काइंड ऑफ डिसेंट कैमराज हैं, परफॉर्मेंस इसकी मतलब काफी बेटर है और ओवरऑल एक यूज के हिसाब से अगर आपको ये सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री के आसपास मिलता है तो इस फोन को ले सकते हो। इस फोन को भी प्राइस कट तो नहीं लगा, लेकिन जो आजकल ट्रेंड चल रहे हैं हो सकता है कोई पाँच हज़ार रुपये का छोटा मोटा प्राइस कट लग जाए तो और इसकी प्राइस थोड़ी सी बेटर हो जाएगी, लेकिन स्टिल अभी रिकमेंडेड है। रियलमी की तरफ आते हैं क्योंकि इन्होंने भी अपने कुछ फोन्स को प्राइस कट लगाए हैं। अब इनके कुछ फोन्स क्या सिर्फ सी सीरीज ही तो लेके चल रहे हैं पाकिस्तान में, मतलब पाकिस्तानी जो फैन है ना उनका तो ये फुल पका रहे हैं सी सीरीज के साथ। जो इनके काम के फ़ोन है ना, इनकी नंबर सीरीज के फ़ोन है, इनकी जी टी सीरीज के फ़ोन है, ये पाकिस्तानी जो फैंस हैं उनको तो दे नहीं रहे, ये बाहर की जो कंट्रीज है उन्हीं के फैंस को बस खुश कर रहे हैं। तो खैर अगर सी सिक्सटी सेवन की तरफ आए तो दो मंथ पहले ये फ़ोन फिफ्टी थ्री में आया था, तभी मैंने रिव्यू में आपको बताया था कि हाईली ओवर प्राइस फ़ोन है, पैसों को जस्टिफाई नहीं करता, तो मैंने रॉन्ग फोन वाली लिस्ट में इसको फेंक दिया और फिर प्राइस कट लगते लगते ये अब आ गया इनवॉइस चालीस के ऊपर, छत्तीस में पैंतीस में मार्केट में मिल रहा है। तो इतने पैसों में अगर आप एक फ़ोन डब्बा पैक में लेना चाहते हो रियलमी ब्रांड का नॉर्मल टाइप के यूज़ के लिए, तो आप इस फोन को आप देख सकते हो। लेकिन अगर आप हैवी यूजर हो, आपने पहले कोई हैवी फोन यूज किया हुआ है, फिर इस फोन की तरफ ना जाना, फिर आपको ये फोन थोड़ा स्लो फील होगा। लेकिन अगर इसी कैटेगरी का फोन यूज किया हुआ है ना तो डे टू डे टास्क आपके मतलब ओके परफॉर्म करवा देगा। बस हैवी गेमर्स इस फोन की तरफ ना जाना, कैमरा जो डेडिकेटेड कैमरा लवर्स होते हैं ना वो इस फोन की तरफ ना जाना। वैसे भी इस कैटेगरी में आपको कोई डेडिकेटेड camera phones तो मिलता नहीं है, तो नॉर्मल यूज वाले जो है ना वो हजरात इस फोन की तरफ आप पैंतीस छत्तीस में देख सकते हो। अगर स्लाइटली यूज्ड में देख लेते हो कोई तीस बत्तीस के आसपास मिल जाता है, फिर तो बड़ी सुपर डील है ये। दूसरा फोन है सी फिफ्टी थ्री, मतलब चालीस हज़ार रुपये में लॉन्च किया था, सात हज़ार रुपये का प्राइस कट लगा रहे हो आप, तैंतीस में इनवॉइस आ गई है, तीस बत्तीस में मिल रहा है, लेकिन यार बड़ा यूजलेस किस्म का फ़ोन है, मत बाय करना है इस फोन को, मतलब अवॉइड ही करना है इस फोन को, आपके पैसे ज़ाया होंगे। अगर आपने तीस इकतीस हज़ार रुपया सी फिफ्टी थ्री पे लगाना, बेटर है आप सी सिक्सटी सेवन पे लगा लो, वो इसके कंपैरेटिवली कुछ बेहतर है। अब देखो एक ऐसे ब्रांड को डिस्कस करते हैं जो वैसे तो क्वालिटी ब्रांड है, लेकिन ये मोस्टली सस्ते नशे में टुन रहता है। मैं बात कर रहा हूँ आपसे वीवो की। अब वीवो देखो वाई सीरीज के इनके फोन्स हैं, बहुत थके हुए स्पेसिफिकेशन और सुपर ओवर प्राइस्ड रेंज में ही लॉन्च करते हैं, पता नहीं इतना कॉन्फिडेंस कहाँ से ले आते हैं। अब रिसेंट जो डिवाइसेस को प्राइस कट लगे ना इनके, वो है वाई थर्टी सिक्स, आठ नौ मंथ पहले की डिवाइस है, साठ हज़ार रुपये से इन्होंने पचपन हज़ार रुपये पे कर दिया है, पाँच हज़ार का प्राइस कट लगाया, मार्केट में थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी मिल जाता है, लेकिन इतने पैसों में I P S display ninety hertz और दूसरे थके हुए फीचर जस्टिफाइड नहीं है। तो जो बंदे सोच रहे हैं ना वाई थर्टी सिक्स अब value for money हो गया, तो अभी दूर ही रहना इस फ़ोन से, अपने पैसे ज़ाया मत करना। और दूसरा जो प्राइस कट लगा है अभी रिसेंटली वो है वाई ट्वेंटी सेवन एस को। अब वाई ट्वेंटी सेवन एस जो डिवाइस है ये भी कोई चौवन पचपन के आसपास लॉन्च की थी एक दो मंथ पहले। अभी इसको पचास का लेके आए पहले, फिर आप सैंतालीस पे लेके आए, तीन हज़ार रुपये का प्राइस कट लगाया। ऑफलाइन मार्केट में कोई दो तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट भी मिल जाता है, लेकिन स्टिल प्राइस को जस्टिफाई नहीं करता। बहुत लो एंड फीचर है, प्राइस के हिसाब से वैल्यू नहीं देता, तो दूर ही रहना इस फोन से। अब वीवो बेसिकली जो अपने तगड़े फोन है ना, जैसे जैसे इनके वीवो की T सीरीज है, इंडिया में दे दी, दूसरी कंट्रीज में दे दी, अच्छे हार्डवेयर दे दी, यहाँ पे थके हुए हार्डवेयर दे दिए। इनको पता है कि टिकटॉक पे वो तस्वीरों वाले जो है ना, वो शुभ शुभ वाले दो चार बंदे video बनाएंगे तो लोगों ने बैक के देख के ना बस भाग जाना डिवाइस को लेने के लिए। और मोस्टली लोग करते भी ऐसे हैं, बाद में ले के रोते हैं। तो रोने से बेहतर है कि भाई इन डिवाइसेस को अवॉइड करो, मत जाना इन फोन्स की तरफ। और उसके अलावा वीवो की वी सीरीज़ की डिवाइसेस काफ़ी अच्छी होती हैं, वी ट्वेंटी वन के टाइम से काफ़ी अच्छी वैल्यू थी, लेकिन अभी जैसे जैसे आगे चलते जा रहे हैं यहाँ पे भी हाल बुरा ही होता जा रहा है। वी ट्वेंटी नाइन ई को रिसेंटली इन्होंने price drop कुछ लगाया, एक लाख दस हज़ार रुपये पे ये डिवाइस आई थी कुछ टाइम पहले, फिर दस हज़ार रुपये का प्राइस कट लगा, फिर दस हज़ार रुपये का प्राइस कट लगा। नब्बे की डिवाइस है, मार्केट में अस्सी के आसपास मिल रही है, लेकिन स्टिल ये साठ हज़ार रुपये से ऊपर का फ़ोन नहीं है, तो कोई फ़ायदा नहीं है। वीवो वी ट्वेंटी नाइन ई को जो लोग देख रहे हैं ना बाय करने के लिए, स्किप कर देना, कोई फ़ायदा नहीं है। देखो एक हमारा लोकल ब्रांड है वीगोटेल, उन्होंने एक फ़ोन लॉन्च किया था नोट ट्वेंटी फोर के नाम से। आल्दो ये रीब्रांडेड वेरिएंट है, बाहर से फ़ोन मंगा के जोड़ के अपना ठप्पा लगा दिया, लेकिन अगर आप देखो ना प्राइस पहले साढ़े बत्तीस थी, अभी इसकी प्राइस साढ़े सताईस से अट्ठाईस के आसपास चल रही है डब्बा पैक की। आठ जी बी दो सौ छप्पन G B U F S storage भी है, साथ में हीलियो जी नाइनटी नाइन वो चिपसेट है जो दूसरे ब्रांड पैंसठ सत्तर हज़ार रुपये की रेंज में दे रहे हैं, जो अच्छे खासे ब्रांड है जैसे redmi देख लो, तो वो अट्ठाईस तीस हज़ार रुपये में इस फीचर्स का मिल जाना मतलब बड़ी अच्छी बात है। बाकी कुछ लोगों के माइंड में कंसर्न्स भी हैं, भाई वीगोटेल कैसा ब्रांड है, लॉन्ग टर्म में पता नहीं कैसा चलेगा, अपडेट्स आएंगी कि नहीं आएंगी। तो ज़ाहिर है ये कंसर्न्स तो डेफिनेट होती हैं जब एक ब्रांड की इतनी वैल्यू ना हो। लेकिन अगर आपको सताईस अट्ठाईस की रेंज में तगड़े फीचर्स चाहिए ना, तो I think Vigotel Note 24 आप देख सकते हो, मैंने रिव्यू भी किया हुआ है, ज़्यादा डिटेल देखनी है तो उसमें देख सकते हो, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है। अब देखो एक ब्रांड है ZTE के नाम से, ये बेसिकली इंटरनेशनल ब्रांड है। इन्होंने कुछ बजट रेंज की डिवाइसेस रिसेंटली पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च की हैं, जिनमें मैंने रिव्यू किया था ए सेवेंटी टू एस को। पच्चीस छब्बीस की रेंज का फोन था, आजकल मार्केट में डिस्काउंट के साथ इक्कीस हज़ार रुपये के आसपास मिल रहा है। तो चार एक सौ अट्ठाईस कॉम्बिनेशन भी है, नॉर्मल यूज वाला प्रोसेसर भी ठीक है, Tiger T six zero six, Helio G seventy से एट्टी के दरमियान की परफॉर्मेंस है। तो कंपेरेटिवली अगर आप अठारह हज़ार रुपये पे कोई थका हुआ अट्ठाईस नैनोमीटर वाला प्रोसेसर बाय करो, या फिर तेईस चौबीस की रेंज में आप हीलियो जी थर्टी सिक्स जैसा प्रोसेसर बाय करो, तो कंपेरेटिवली उसके मुकाबले में आपको एक नॉर्मल टाइप के जो डे टू डे यूज की परफॉर्मेंस है वो बेहतर ही दे देगा। इक्कीस हज़ार रुपये में ए सेवेंटी टू एस आज के टाइम पे अगर मिलता है तो नॉर्मल टाइप के यूज में देख सकते हो। अब देखो कुछ क्विकली tecno के कुछ मॉडल्स डिस्कस कर लेते हैं। अभी रिसेंटली इनका जो स्पार्क ट्वेंटी के नाम से एक बजट रेंज का फोन है, उसकी प्राइस को थोड़ा सा इन्होंने ड्रॉप किया। पहले सैंतीस में लॉन्च की थी, फिर पैंतीस की, मतलब कम करते करते अब तीस के आसपास है। मार्केट में कोई डिस्काउंट भी मिल जाता है, लेकिन स्टिल मैं ये डिवाइस रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप जाओ, क्योंकि सेवन ट्वेंटी पी के रेजोल्यूशन हैं इस फोन में, और आज के टाइम पे, आज की डेट में अगर आपको फोन लेना पच्चीस हज़ार रुपये से ऊपर की कैटेगरी में, तो कभी भी सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले को प्रेफर मत करना। पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे ले रहे हो तो फिर तो सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले ठीक है, पच्चीस हज़ार रुपये से ऊपर लेना, आप देखो अट्ठाईस हज़ार रुपये में जो स्पार्क ट्वेंटी आपने लेना है उसके मुकाबले में आप tecno का स्पार्क टेन प्रो ले लो, उसमें फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन है और ऑलमोस्ट सेम टाइप के फीचर है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है। उसके अलावा एक tecno का Pova five pro five G phone है, चार मंथ पहले ये कोई उनसठ साठ हज़ार रुपये की कैटेगरी में आया था, तो रिव्यू में रगड़ा गया क्योंकि ओवर प्राइस था भाई, लेकिन आज के टाइम पर उसकी प्राइस काफ़ी अच्छी है। इन्होंने प्राइस कट लगाते लगाते कोई पैंतालीस या चौवालीस के आसपास प्राइस है, लेकिन ऑफलाइन मार्केट में ये ऑफर के साथ कोई अठतीस पाँच सौ के आसपास मिल रहा है मार्केट में। तो ये बहुत अच्छा प्राइस टैग है इसके लिए, अगर आप लेना चाहते हो तो हार्डवेयर अच्छा है, फाइव जी हार्डवेयर है, डायमेंसिटी सिक्सटी एटी का परफॉर्मेंस ठीक रहेगी और सिक्सटी एट वाट की चार्जिंग में डिस्प्ले का टच रिस्पॉन्स भी अच्छा है, फोर्टी एफ की गेमिंग भी कर सकते हो। कुछ लोग मुझे बैटरी ड्रेन का कंप्लेन कर रहे थे, लेकिन मेरी टेस्टिंग में कुछ इस तरह की चीज़ें नोटिस नहीं हुई। फाइव प्रो के यूज़र हैं वो नीचे video के कमेंट्स में अपना फीडबैक जरूर देके जाना। और एक इनकी एक और बहुत मजे की डिवाइस है camon 20 pro, ये साठ इकसठ हज़ार रुपये की रेंज रेंज में लॉन्च हुई थी कोई चार पाँच मंथ पहले ही। अभी अचानक से इन्होंने स्टॉक को मतलब मार्केट में स्टॉक दिया पैंतालीस हज़ार रुपये के हिसाब से, लेकिन स्टिल अभी मार्केट में स्टॉक मिल नहीं रहा इस फोन का। अगर आपको कहीं से वो मिल जाता है ना पैंतालीस या चौवालीस हज़ार रुपये की रेंज में camon 20 pro, तो वो भी एक बहुत मजे का फोन है। इतने पैसों के हिसाब से जो उस फोन फीचर है डेफिनेटली आप उस फोन की तरफ भी देख सकते हो। देखो tecno को डिस्कस किया है तो Infinix कैसे पीछे रह सकता है, क्योंकि एक ही ब्रांड है। अभी रिसेंटली Note 40 series launch हुई है तो काफी दोस्त कह रहे थे भाई Note 40 को भी रिव्यू नहीं किया आपने, Note 40 Pro को भी रिव्यू नहीं किया। तो मैं उसका रीजन बता देता हूँ। अभी इन्होंने ना रिसेंटली अपनी जो Note 30 Pro है ना फोन, आपको पता है कि वो पहले 60 की रेंज में था, ब्लैक मार्केट में अस्सी पचासी तक भी बिकता रहा है। अभी ये मार्केट में इन्होंने अवेलेबल करवाया चौवालीस पैंतालीस की रेंज में। अब उसके होते हुए Note 40 की तरफ जाना कुछ समझ से बाहर है, मतलब उन्नीस बीस का डिफरेंस है। तो नोट सीरीज पे पैसे लगाने से बेहतर है कि आप जब Note 30 Pro आपको मिल रहा है सेम काइंड ऑफ फीचर के साथ, तो आप वो देख लो भाई चौवालीस पैंतालीस हजार रुपए में आपके पैसे भी बचेंगे, सेम वही फीचर है। और जो Note 40 Pro है ये सत्तर हजार रुपये में लॉन्च हुआ था, थोड़ा बहुत ओवर प्राइस भी अपना ब्लैक मार्केट भी चल रही है, लेकिन आप लोग जो है ना ब्लैक मार्केट का सही बैंड बजा देते हो भाई, अप्रिशिएट करना चाहिए। प्राइसेस अब नीचे आ जाती हैं। अब ये सिक्सटी सिक्स सेवन थाउजेंड के आसपास मिल रहा है, Note 40 Pro की बात कर रहा हूँ। लेकिन Infinix जो है ना मेरे हिसाब से जो मेरा ओपिनियन है वही पैंतालीस पचास हज़ार रुपये से ऊपर का ब्रांड नहीं है, तो इसलिए मैं प्रेफर नहीं करता। अगर आपको इस रेंज में कोई पैसे लगाने हैं तो किसी ऐसे ब्रांड पे लगाओ जो आपको एक लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी दे, एक लॉन्ग टर्म यूज वाली डिवाइसेस दे। एक और फोन है Infinix का जीरो थर्टी फोर जी, जो एज डिस्प्ले वाला फोन है, मतलब इसकी खीर ब्लैक ब्लैक मार्केट चली है, साठ प्राइस थी, पैंसठ में बिका, सत्तर में बिका, इस तरह जिसका जहां पे दिल किया बिका है। और Infinix ने भी अपने फैंस को लुटने दिया माफिया क्या तो, लेकिन आप लोग ना आजकल क्या कर रहे हो, ब्लैक माफिया का सही बैंड बजाते हो, तो प्राइसेस नीचे आ जाती हैं। अभी ये डिस्काउंट के साथ मिल रहा है, लेकिन मैं आपको ये फोन रिकमेंड नहीं करूंगा, बहुत सारे इश्यूज हैं। टिल जितना फीडबैक मैंने लिया है इस फोन का, ज्यादातर यूजर सेटिस्फाइड नहीं है। तो अगर आपने जीरो थर्टी फोर जी लेना था तो इसको स्किप करके पैंतालीस हजार रुपये में या तो camon 20 pro ले लो या फिर Infinix का Note 30 Pro ले लो, वो ज़्यादा बेटर है इससे। और अगर आपने एज वाला ही फ़ोन लेना है तो फिर tecno में जो स्पार्क 20 प्रो प्लस आ रहा है कोई अड़तालीस पचास के आसपास मिल रहा है, उसकी तरफ देख सकते हो। जीरो थर्टी फोर जी को आपको स्किप ही कर देना चाहिए। और हमारा पाकिस्तानी ब्रांड है जो है स्पार्क्स के नाम से, अब ये भी वही काम है, बाहर से यूनिट मंगवा के प्राइवेट लेबल अपने ठप्पे लगवा लिए हैं और बस यहाँ पे फिटिंग करके मार्केट में फेंक देते हैं। कोई अपनी इनकी रिसर्च नहीं है, कोई अपना इन्होंने कुछ करना नहीं है, डिवाइस पे कोई वैल्यू ऐड करनी नहीं है। तो मैंने इनका एक स्पार्क्स का नोट ट्वेंटी रिव्यू किया था गालिबन, वो उस टाइम पे बयालीस तरतालीस हज़ार रुपये की प्राइस पर था, अभी छत्तीस सैंतीस प्राइस कट के बाद आ गया हुआ है। लेकिन मजे का नहीं है भाई, फीचर तो अगर आप नंबर्स की तरफ देखोगे तो पूरे हैं फीचर्स में, लेकिन वो क्वालिटी नहीं मीट करता। डिस्प्ले मतलब देखो ओवर बूस्टेड कलर्स दिखाता है, और भी मतलब रोले हैं बीच में आ जाते हैं, रीसेल वैल्यू इनकी वैसे जीरो है। और इनका एक फोन आता है एज स्पार्क्स एज ट्वेंटी प्रो, सतावन हज़ार रुपये का फोन था, बावन हज़ार रुपये प्राइस आ गई है। काफ़ी दोस्त पूछते हैं भाई एज में फोन है ले लेना चाहिए, नहीं देखो भाई ब्रांड यहाँ पे मैटर करता है जब आप फिफ्टी के की बाउंड्री को क्रॉस कर रहे हो। इनकी रीसेल वैल्यू नहीं है फोन्स की, अगर आप ले लोगे कल को बेचने का दिल करेगा तो बिकेगा नहीं, बहुत ज़्यादा लॉस करोगे। तो बेहतर यही है कि यहाँ पे इतनी कैटेगरी में Infinix tecno की मार्केट बेटर है, तो आप camon 20 pro या Infinix Note 30 pro इस तरह की डिवाइसेस की तरफ चले जाओ। ये जो स्पार्क्स या वीगोटेल जैसे ब्रांड है ना, इसको पच्चीस से तीस हज़ार रुपये की रेंज तक कंसिडर करना, इससे ऊपर इनकी अभी कोई वर्थ नहीं है मेरे हिसाब से। तो देखो ये वो सारे फोन्स थे जिनको अभी रिसेंटली कुछ price drop आया और उनके रिलेटेड जो मेरे ओपिनियंस थे, पहले क्या थे अब क्या थे, मैंने सब कुछ आपके साथ शेयर कर दिया, किस डिवाइस को लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए। तो अगर आपको इस तरह की कुछ अपडेट्स वगैरह चाहिए होती है प्राइस कट के ऊपर तो मुझे बता देना। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा हुआ इस video पे, मतलब लाइक शाइक मज़े के आए, तो मैं डेफिनेट इस तरह का कंटेंट आपके लिए दे दिया करूंगा। बाकी मेरी पैसा वसूल फोन्स की video अवेलेबल है, रॉन्ग फोन्स की video अवेलेबल है, वो आप अपने मतलब देख सकते हो। और गेमिंग फ़ोन, camera phones की video मैं प्लान कर रहा हूँ, इंशाल्लाह आपको जल्दी से फ्रीक्वेंटली थोड़ा कंटेंट देखने को मिलेगा। I hope कि ये video अच्छी लगी होगी, अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली video में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।